हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम राकेश वर्मा और मेरे यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। आज के वीडियो में हम सीखेंगे दोस्तों वर्गमूल निकालना, FIND SQUARE ROOT. सबसे पहले देख लेते हैं कि उस संख्याएं कौन सी होती हैं जिनसे हम समझ सकें कि वह पूर्ण वर्ग संख्या है या नहीं है। तो यदि कोई संख्या है और उसका इकाई अंक एक चार छः नौ या डबल जीरो है तो वह संख्या पूर्ण वर्ग हो सकती है। और दूसरा, यदि कोई संख्या का इकाई अंक दो तीन सात आठ जीरो है तो वह संख्या पूर्ण वर्ग नहीं होगी। तो दोस्तों आज के वीडियो में हम उन संख्याओं का रूट निकालेंगे जो पहले से ही परफेक्ट स्क्वायर हैं। और दोस्तों जो संख्याएं नॉन परफेक्ट स्क्वायर की होती हैं उनके बारे में हम अगले वीडियो में चर्चा करेंगे, उनको हम ट्रिक के माध्यम से ही हल करेंगे, पर वो आने वाली वीडियो में। आज के वीडियो में हम सिर्फ उन संख्याओं का रूट निकालेंगे जो पहले से परफेक्ट स्क्वायर हैं और उनको हम सरल तरीके से करेंगे। तो चलिए देखिए दोस्तों, इसके लिए सबसे पहले हमें एक से लेकर दस तक के वर्ग याद होना चाहिए और वो लगभग सभी को याद होते हैं। जैसे एक का वर्ग एक, दो का वर्ग चार, तीन का वर्ग नौ, चार का वर्ग सोलह, पाँच का वर्ग पच्चीस, छः का वर्ग छत्तीस, सात का वर्ग उनचास, आठ का वर्ग चौंसठ, नौ का वर्ग इक्यासी और दस का वर्ग सौ। और एक और ले लीजिए, ग्यारह का वर्ग एक सौ इक्कीस। देखिए कुछ हमने यहाँ वर्गमूल निकालने हैं, इन संख्याओं के हमने लिए हैं एक सौ छियानवे, तीन सौ इकसठ, सात सौ चौरासी, बारह सौ पच्चीस और दस हज़ार छः सौ नौ, तीन अंकों की, और फिर हमने चार अंकों की और पांच अंकों के भी हम यहाँ पर रूट निकालेंगे। तो आप देख रहे हैं इन सभी के इकाई अंक छः एक चार नौ है, मतलब ये पूर्ण वर्ग होंगे, इनके ये पूर्ण वर्ग होंगे और इनके रूट निकलेंगे निकलेंगे। और यदि जो संख्याएं, जिन संख्याओं जो नॉन नॉन परफेक्ट होती हैं उनके इकाई अंक दो तीन सात आठ जीरो होते हैं और उनके जो रूट निकलते हैं दोस्तों वह दशमलव समथिंग में निकलते हैं कि कोई संख्या और उसके बाद दशमलव और कुछ अंक भी होते हैं। तो आज के में हम परफेक्ट स्क्वायर में देखेंगे। तो सबसे पहले इसको हम सरल तरीके ट्रिक के माध्यम से करेंगे। तो सबसे पहले लेते हैं एक सौ छियानवे। ये देखिए हम एक सौ छियानवे का कितने आसानी से और जल्द से जल्द निकालते हैं। आप बस ध्यान से देखें, आप पे यहीं पे हैं और जल्द से जल्द आपका आंसर आ जाएगा। हमें निकालना है अंडर रूट एक सौ छियानवे का। तो सबसे पहले दोस्तों हमें बनाने हैं पेयर। यहाँ से लास्ट से लास्ट के दो अंकों का पेयर बनाना है और इसके बाद जितने भी अंक बचते हैं उनका पेयर बनाना। तो यहाँ दो अंकों का बन बच बन गया है और यहाँ पर सिर्फ एक ही अंक बचा है तो इसका पेयर बना लिया।
अब हमें देखना है दोस्तों इसमें जो हमें संख्या दी है इसका इकाई अंक क्या है, तो इसका इकाई अंक छः है और इस इकाई अंक को छः को हमें देखना है कि है इकाई अंक छः है जो जो हमने ये वर्ग निकाले हैं इनमें से वह किस संख्या का वर्ग में इकाई अंक छः आता है। तो इकाई अंक छः देखिए चार के वर्ग में आता है और छः के में आता है, क्योंकि चार चौके हुआ सोलह, तो सोलह में भी देखिए इकाई अंक छः है और छः का वर्ग होता है छत्तीस और इसके में भी छः है। इसका मतलब इसका जो रूट निकलेगा उसका इकाई अंक या तो चार होगा या फिर छः होगा। ये एक बात हमारी क्लियर हो गई है। इसके बाद हम लेते हैं आगे का अंक छः एक। हमें अब एक ये देखना है इसमें, इनमें कि जो एक है वह किस संख्या के मध्य में आ रहा है। पर यहाँ पे देखिए एक और चार यहाँ पर ऊपर है और नीचे चार है, तो एक और तीन यहाँ अगर कहा जाए तो एक यहीं पर है, ऊपर ही है या किसी के बीच में नहीं है, तो हम एक पहले से ही ले लेंगे। इसके बाद हमें देखना है कि ये पहला अंक चार आता है इसका इकाई अंक या छः आता है। इसको देखने के लिए हम इसमें देखेंगे कि ये जो एक अंक है वह किसके ज़्यादा करीब है, एक के या चार के। तो आप देख रहे हैं एक के करीब तो एक ही है, तो एक ही रहेगा, तो यानी ऊपर वाली संख्या इसके साथ में रहेगी। तो यहाँ ऊपर वाली संख्या कितनी है, चार, तो ये हमारा आ जाएगा चौदह। ये देखिए चौदह का वर्गमूल या एक सौ छियानवे का रूट चौदह होगा। एक और लेते हैं, उससे समझिए। हम निकालते हैं तीन सौ इकसठ का इकाई अंक, पहले पेयर बनाएं, जो बचता है उसका पेयर। इकाई अंक देख लें आप, इनके संख्याओं के वर्ग में किसके इकाई अंक में एक आता है, तो एक तो एक एक में ही आ रहा है और दूसरा आता है नौ के वर्ग में इकाई अंक एक इक्यासी। तो पहला ये तो समझ गए कि या तो इकाई अंक एक होगा जो हमारा रूट निकलेगा या फिर नौ होगा। नौ लिख लेते हैं। अब देखते हैं तीन के लिए, तो आप देखिए तीन किन संख्याओं के मध्य आ रहा है जिनका हमने रूट निकाला है, और जो रूट निकले किसके मध्य आ रहा है, तो तीन आता है एक और चार के बीच में। देखिए तीन और एक चार के बीच में तीन आ रहा है, जिसका मत जब ये इस स्थिति में हमें सबसे छोटा अंक लेना है या समझ जाएं सबसे ऊपर वाला अंक लेना है, तो ऊपर वाला अंक एक ही है तो हम यहाँ पर एक लिख लेंगे। इसके बाद हमें पहला ये है और दूसरा अंक ये है, इसमें से देखना है कि इसके साथ कौन सा इकाई अंक आएगा। तो आप देखिए ये तीन है, जो तीन है यहाँ पर मध्य अंक, तीन अंक किसके पास में है? एक के पास में है या चार के पास में? सबसे करीब किसके पास में है? चार के करीब, मतलब यह दूसरे अंक, ये पहला अंक हो गया दूसरे अंक के पास में, तो यहाँ पर हमारा दूसरा अंक क्या है? पहला अंक चार है, दूसरा नौ है, तो दूसरे अंक के पास में है, तो ये नौ हम ले लेंगे दूसरा अंक। ये हो गया उन्नीस, इसका तीन सौ इकसठ का रूट। इतने आसानी से निकल आया है, देखा आपने। अब हम यहाँ लेते हैं सात सौ चौरासी का निकालते हैं। सबसे पहले पेयर बना लीजिए, पर जो जितनी संख्याएं बचती हैं उनका पेयर बना लीजिए। अब हम देखते हैं दोस्तों ये जो चार इकाई अंक है किस संख्या के वर्ग में आता है, तो चार आता है दो के वर्ग में चार, तो एक हमें दो मिल गया इकाई अंक। इसके बाद में आता है चार आठ के वर्ग में, तो एक आठ हमें मिल गया। इसके बाद बता है सात, तो आप देखिए सात किन संख्याओं के मध्य आता है, तो सात आता है चार और नौ के मध्य, मतलब दो और तीन के स्क्वायर के मध्य। तो हमें लेना है सबसे कम संख्या या फिर सबसे ऊपर वाली संख्या, तो ऊपर वाली ही ये कम है और सबसे कम यही रहेगी। तो ये आ गया हमारा दो, तो इसको हम लिख लेंगे दो का वर्ग है तो दो आ जाएगा। अब हमें पहली संख्या लेनी है या दूसरी संख्या, इसके लिए हम देखेंगे यह जो सात है, ये है सात, यह किस संख्या के सबसे करीब है, तो आप देख रहे हैं सात नौ के करीब है, मतलब दूसरी वाली संख्या के। ये हमारी दूसरी संख्या आठ है तो हम आठ को लिख लेंगे। इस तरह ये सात सौ चौरासी का रूट अट्ठाईस आ गया। एक और ले लेते हैं चार अंकों की संख्या, ये बारह पच्चीस लेते हैं, इसका भी आप आराम से निकाल सकते हैं। पहले तो आप पेयर बना लें, एक बचा और जितनी संख्या बचा उसका पेयर। तो जानते हैं कि इकाई अंक पाँच सिर्फ पाँच के में ही आता है, तो हमें तो इकाई अंक सीधा सीधा पाँच मिल ही गया है। बस हमें आगे का फाइंड करना है। तो आप देखिए बारह किन के मध्य आता है, तो बारह आता है नौ और सोलह के मध्य में। अगला जो अंक है बारह और सोलह के, हमें लेना है सबसे ऊपर वाला अंक, तो ऊपर वाला तीन है तो हमने तीन ले लिया और इकाई अंक पहले से ही पाँच है, वहाँ कुछ फाइंड नहीं करना है। देखिए बारह सौ पच्चीस का रूट पैंतीस आ गया। अब हम लेते हैं पाँच अंकों वाली संख्या का रूट निकालना है, दस हजार छः सौ नौ। सबसे पहला काम इनका रूट निकाल, इनके पेयर बनाए। तो पहले हमने दो संख्या के ये पेयर, पेयर बनाया और जितनी संख्याएं बचती हैं उसका एक पेयर बना लेंगे। ये देखिए इकाई अंक हमें नौ है, तो हमें चेक करना है नौ यहाँ कहाँ कहाँ पे आता है। तो नौ एक आता है हमारे तीन, तीन के वर्ग में, तो एक इकाई अंक मिल गया हमें तीन, और एक नौ आता है सात के वर्ग में, सात सत्ते उनचास। देखिए ये सात के वर्ग में आता है एक नौ, तो हम सात लिख लेंगे। दूसरे इकाई अंक हमें सात मिल गया। अब आगे के हमें देखना है तीन अंक का जो पेयर बना है कि 106 किन संख्याओं के मध्य है। तो आप देख रहे होंगे 106 10 के वर्ग 100 और 11 के वर्ग 121 के मध्य है। तो या हमें लेना है सबसे ऊपर वाली संख्या को, हमेशा ऊपर वाली संख्या को ही लेना है, तो हमें 10 मिल गया। अब देखना है इकाई अंक तीन होगा या सात होगा, ऊपर वाली संख्या नीचे वाली। तो आप देख रहे हैं जो 106 है वह सबसे ज़्यादा करीब किसके है, तो 106 है दोस्तों वह 100 के करीब है, मतलब ऊपर वाली संख्या, तो ऊपर वाली संख्या तीन है। और ये देखिए दस हज़ार छः सौ नौ का रूट एक सौ तीन आ गया। तो देखा दोस्तों आपने तीन अंकों, चार अंकों और पाँच अंकों वाली संख्या का आप इस तरीके से वर्गमूल निकाल सकते हैं और आसानी से। तो आशा करता हूँ आपको ये मेरी वीडियो, आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा और ये ट्रिक भी आपको समझ में आ गई होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.